Animal kingdom test number one, question number one, which of the following animal is parasite and have smooth elongated body, cartilaginous endoskeleton and jawless mouth adapted for sucking blood? बेटा इस क्वेश्चन में फोर कंडीशंस हैं। अब ये फोर कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए आप ऑप्शंस देखिए। Ascaris roundworm, Hirudinaria blood sucking leech, Myxine hagfish, Carcharodon great white shark, cartilaginous fish होती है आप जानते हैं। आपका आंसर है इसमें मिक्सिन। अब इस आंसर को, क्वेश्चन को समझने के लिए हम थोड़ा इन एनिमल्स के बारे में जानते हैं। आपको पता है Ascaris belongs to phylum Aschelminthes, Hirudinaria, Nereis, earthworm, they belongs to phylum Annelida, Myxine, Petromyzon, these are jawless fishes, they belongs to class Cyclostomata, Carcharodon great white shark, sharks, rays, ये कार्टिलेजिनस फिशेस होती है। अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। फोर कंडीशन थी क्वेश्चंस में। नंबर वन, पैरासाइट होना चाहिए एनिमल। ये थ्री एनिमल पैरासाइट है, थ्री एनिमल पैरासाइट है, ये पैरासाइट नहीं है। आपको पता है एस्केरिस इंटेस्टाइनल पैरासाइट होता है, लीचेस कैटल्स पर एक्टोपैरासाइट है, उनका ब्लड शक करती है। मिक्सिन जॉलेस फिश, ये भी शार्क्स पर एक्टोपैरासाइट होती है, उनका ब्लड सक करती है। पहली कंडीशन फुलफिल हो गई। सेकंड कंडीशन हम उठाते हैं एक्सोस्केलेटन की, स्मूथ बॉडी होनी चाहिए। आपको पता है शार्क्स में, कार्टिलेजिनस फिशेज में स्केल्स होते हैं, इनमें नहीं होते। तो एक्सोस्केलेटन थ्री एनिमल में एब्सेंट है, इसमें तो प्रेजेंट है। नेक्स्ट कंडीशन पे हम आते हैं एंडोस्केलेटन, कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होना चाहिए। तो cartilaginous endoskeleton first two group, इन दोनों में तो होता ही नहीं है। जो बॉडी फ्लूइड है वो ही इनकी बॉडी की शेप को मेंटेन करता है, इसको हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन कहते हैं। मिक्सिन में देखोगे साइक्लोस्टोमेट्स में यहाँ एंडोस्केलेटन होता है, वर्टिब्रेट एनिमल है, कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होता है, तो यहाँ कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन प्रेजेंट है, <clears throat> यहाँ भी कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन प्रेजेंट है। तो फोर कंडीशंस को अगर एक साथ देखेंगे आप, पैरासाइट भी होना चाहिए, एक्सोस्केलेटन स्केल्स नहीं होने चाहिए, एंडोस्केलेटन कार्टिलेजिनस होना चाहिए, माउथ जोलेस होना चाहिए। तो जोलेस माउथ, यहाँ तो आपको पता है कि ये जो शार्क्स हैं ये प्रीडेशियस नेचर के होते हैं, इनमें स्ट्रॉन्ग जॉज होते हैं, बैकवर्डली डायरेक्टेड टीथ होते हैं प्रे को कैप्चर करने के लिए, जो इनकी कार्निवोरस नेचर को शो करता है। तो इनमें जॉज भी नहीं है। इसका मतलब आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा Myxine. Question number nine, Pleurobranchia can be distinguished from Aurelia by the presence of. आपको पता है प्लूरोब्रैंकिया फाइलम टीनोफोरा का मेंबर है, ऑरेलिया ये फाइलम सिलेंटेटा का मेंबर है। एक कहानी आपने सुनी होगी कि टीनोफोरन्स को सिलेंटेट से सेपरेट किया गया। क्यों किया गया वो मैं आपको बताता हूं, पहले अपने ऑप्शन चेक कर लीजिए। Diploblastic and tissue level of organisation, external rows of ciliary comb plates, both extracellular and intracellular digestion, External fertilization, आपका आंसर है सिलियरी कॉम्प्लेट्स। इसको डिटेल देखते हैं, पहले दोनों एनिमल्स के बारे में जान लेते हैं। ओरेलिया फाइलम सिलेंटेटा और निडेरिया का मेंबर है। इस ग्रुप का सबसे बड़ा करेक्टर होता है presence of stinging cells, cnidocytes. Cnidocytes three purpose के लिए यूज होती है। फर्स्ट एनकरेज, अटैचमेंट में हेल्प करती है। सेकंड डिफेंस, और थर्ड है offence, means capturing of prey, जबकि आपको पता है टीनोफोन्स में स्टिंगिंग सेल्स एब्सेंट होती है। Second most important feature coelenterates का होता है कि they are represented either by polyp form और मेडुसा फॉर्म, और some coelenterates have both forms. This alternation of polyp and medusa form in the life cycle of some coelenterate is called metagenesis. On the other hand, अगर आप टीनोफोन्स में देखेंगे तो यहाँ पॉलिप और मेडुसा जैसी फॉर्म एब्सेंट होती है। पॉलिप, मेडुसा, मेटाजेनेसिस ये कुछ भी नहीं होता। स्विमिंग के लिए, लोकोमोशन के लिए यहाँ टेंटाकल्स प्रेजेंट होते हैं लोकोमोशन के लिए। इधर आप देखेंगे तो यहाँ भी टेंटाकल्स होते हैं बट थ्रेड लाइक होते हैं, नंबर भी कम है, ओनली टू टेंटाकल्स होते हैं जो एनिमल्स को मूव नहीं करा पाते। तो फिर स्विमिंग कैसे होगी, लोकोमोशन कैसे होगा? उसके लिए इनकी बॉडी पर सिलिया प्रेजेंट होते हैं और ये सिलिया रोज में अरेंज्ड है। कितनी rows? Eight rows. These rows are called comb plates and that is why these animals are popularly known as comb jellies. Next one, यहाँ रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल भी होता है बडिंग के थ्रू, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होगा by formation and fusion of gametes, जबकि टीनोफोन्स में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पर्टिकुलरली बडिंग की मैं बात करूं तो वो ससाइल फॉर्म में कॉमन होता है, फॉर एग्जांपल स्पॉन्जेस में या फिर सिलेंटेड में भी नोटिस होगा, लेकिन कौन सी फॉर्म में? पॉलीफॉर्म में सिलेंटेड में नोटिस होगा, because polyp form usually sessile form होती है, मेडुसोइड सिलेंटेड्स में नोटिस नहीं होता। इधर आप देखेंगे तो ओनली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। एक बात आपने और सुनी होगी कि टीनोफोन्स एनिमल का मोस्ट यूनिक फीचर है bioluminescence. Bio means living, luminous means glowing. They have glowing body, they have an ability to emit light during night. क्या इसका सिग्निफिकेंस है? आपको पता है जब स्टिंगिंग सेल्स नहीं होती इनमें डिफेंस के लिए, प्रोटेक्शन के लिए, तो फिर ये अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे? तो इन एनिमल्स में एक प्रॉपर्टी डेवलप हो गई, ये मोस्टली नॉक्टर्नल एनिमल होते हैं और नाइट में लाइट इमिट करते हैं, जिसकी वजह से दूसरे एनिमल्स प्रीडेटर्स इनके आसपास नहीं आते हैं। ये इनके डिफेंस का मैकेनिज्म है। तो अब बताइए आंसर क्या होगा? डिप्लोब्लास्टिक, सिलेंटेड, टीनोफोन्स दोनों ग्रुप के मेंबर्स डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, बोथ हैव गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी, दोनों में एक्स्ट्रा सेलुलर इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है, दोनों में फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होगा, दोनों ही एक्वेटिक ग्रुप हैं, लार्वा भी दोनों में प्रेजेंट होते हैं। तो फिर डिफरेंस क्या है? How ctenophores are different from coelenterate? चार बातें आपको याद रखनी है हमेशा के लिए। Number one, stinging cells cnidocytes absent होती है। नंबर टू, इनमें सिलियरी कॉम्प्लेट्स प्रेजेंट होती है लोकोमोशन के लिए। नंबर थ्री, यहाँ ओनली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। नंबर फोर, इनके अंदर बायोल्यूमिनेसेंस की प्रॉपर्टी होती है। Question number 19, Planaria, Fasciola, Taenia are the members of phylum Platyhelminthes bearing which of the following common characters? They have pseudocoelom, absorbs nutrients through body surface, they have dorsoventrally flattened body, high power of regeneration. आपका आंसर होगा थर्ड, डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी। कैसे होगा उसके लिए इन तीनों एनिमल्स को हम जान लेते हैं। प्लेनेरिया आपने सुना होगा, ये फेमस है हाई पावर ऑफ रीजनरेशन के लिए। इसके बारे में बोला जाता है कि इसकी बॉडी को अगर आप पीसेज में कट कर देंगे तो स्मॉलेस्ट पीस से भी within half an hour whole body reconstruct हो जाएगी। फैशियोला, लिवर फ्लूक, शीप और गॉट लिवर फ्लूक आपने सुना होगा। नेक्स्ट टीनिया, इसको ये है टेपवर्म, पॉक टेपवर्म। क्यों कहते हैं इनको tapeworms? They have dorsoventrally flat ribbon like body, segmented body, तो उसकी वजह से दिखने में कैसे दिखेंगे? इंच टेप के जैसे दिखते हैं, that's why इनको टेपवर्म्स कहते हैं। इनके बारे में भी एक बात फेमस है और वो बात है कि they don't have their own alimentary canal. उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि आपके ये इंटेस्टाइन में रिजाइड करते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में। मैं कहता हूं जन्नत में रह रहे हैं जहां खूब सारे डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल है। That's why इनको अपनी एलिमेंट्री कैनाल रखने की जरूरत ही नहीं है, या आपकी एलिमेंट्री कैनाल से डायरेक्टली अपनी बॉडी सरफेस के थ्रू न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर लेंगे। In general, in general Platyhelminthes में डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कैसा होता है? इनकम्प्लीट। इन दोनों में इनकम्प्लीट होगा, बट टेपवर्म्स में डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कंप्लीटली एब्सेंट होता है। अब चलो आपके ऑप्शंस पे वापस आते हैं। <clears throat> They have pseudocoelom, आपको पता है स्यूडोसिलोम यूनिक करेक्टर है एस्केलमेंथीज का। पूरे animal kingdom में एस्केलमेंथीज स्यूडोसिलोमेट्स होते हैं, जबकि ये तीनों मेंबर्स तो प्लेटीहेलमिन्थीज के हैं। इसका मतलब ये ऑप्शन तो नहीं होगा। Absorb nutrient through body surface, ये बात किसके लिए ट्रू है? अभी मैंने बताया ये ट्रू है टीनिया के लिए, बाकी दोनों मेंबर्स के लिए ट्रू नहीं है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। High power of regeneration unique character है किसका? प्लेनेरिया का, बाकी दोनों का नहीं है, तो ये भी कॉमन करेक्टर नहीं हुआ। तो कॉमन क्या है? कॉमन है डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी। इनकी बॉडी डोर्सोवेंट्रली फ्लैट होती है। मैं कहता हूं ये पापड़ होते हैं। कैसे पापड़ होते हैं ये <clears throat> देखिए, हाँ जी, कोई छोटे पापड़ होते हैं, कोई लंबे पापड़ होते हैं। ये तीनों की बॉडी डोर्सोवेंट्रली फ्लैट है। ये लीफ लाइक बॉडी है, ये देखिए आप रिबन लाइक बॉडी है। Question number 24, which of the following animals have cartilaginous endoskeleton and notochord persistent throughout the life? बेटा नोटोकॉर्ड की बात हो रही है, इसका मतलब कोडेट एनिमल है और एंडोस्केलेटन कार्टिलेजिनस होना चाहिए। ऑप्शंस देखिए, सिफेलोकॉर्डेट्स, साइक्लोस्टोमेट्स, कॉन्ड्रिक्थीस, Both 2 and 3। आपका आंसर होगा both 2 and 3, mean cyclostomates and chondrichthyes. चलो उसको समझ लेते हैं। Chordates, chord means notochord, eta means bearing, animal bearing notochord, इनको हम कॉर्डेट्स कहते हैं। और आपने सुना होगा ये 3 टाइप के होते हैं, urochordates, cephalochordates and vertebrates. Uro means tail, chord means notochord. तो इस ग्रुप के एनिमल्स में नोटोकॉर्ड होगी, लेकिन कहाँ प्रेजेंट होगी? टेल में। एडल्ट एनिमल्स जैसे एसिडिया, साल्पा, डोल्यूलम, एसिडिया का फोटो एनसीईआरटी ने दिया हुआ है। अगर आप एनिमल को देखोगे तो इस ग्रुप के एनिमल ये तो ससाइल होते हैं, तो फिर टेल कहाँ होगी, नोटोकॉर्ड कहाँ होगी? इनके लार्वा में। जो लार्वा होती है उसके लार्वा के सिर्फ टेल पार्ट के अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है। जब मेटामॉर्फोसिस होता है, लार्वा ट्रांसफॉर्म होता है एडल्ट में, तो टेल डिसअपियर हो जाती है, नोटोकॉर्ड भी डिसअपियर हो जाती है। Next cephalochordate, cephalo means head, chord means notochord. इस ग्रुप में क्या होगा कि नोटोकॉर्ड सिर्फ टेल तक रेस्ट्रिक्टेड नहीं रहती, it remain extended from tail to head, means throughout the length of body. That's why they are popularly called cephalochordates. Example amphioxus, जिसको ब्रैंकियोस्टोमा भी कहते हैं। नेक्स्ट हायर कॉर्डेट्स, जिनको हम वर्टिब्रेट्स कहते हैं, इनमें नोटोकॉर्ड ओनली एम्ब्रियोनिक स्टेज में प्रेजेंट होता है। उसके बाद ये नोटोकॉर्ड रिप्लेस हो जाता है किससे? नोटोकॉर्ड रिप्लेस हो जाता है वर्टिब्रल कॉलम से, इसकी जगह आ जाती है वर्टिब्रीज, वर्टिब्रल कॉलम आ जाता है। अब हम बात करते हैं कि वर्टिब्रल कॉलम 2 टाइप का हो सकता है, कार्टिलेजिनस भी हो सकता है, बोनी भी हो सकता है। कार्टिलेजिनस वर्टिब्रल कॉलम किसमें मिलेगा? फर्स्ट 2 ग्रुप में। फर्स्ट वर्टिब्रेट साइक्लोस्टोमेट, जिनको जॉलेस फिशेस, जॉलेस वर्टिब्रेट्स भी कहते हैं। एंड फिशेस में अगर हम बात करें chondrichthyes, chondrio means cartilage, ichthyes means fishes, इनको तो कहते ही कार्टिलेजिनस फिशेस हैं because इनका endoskeleton made up of exclusively cartilage, इनमें सिंगल बोन भी नहीं है, सगुन के तौर पे भी बोन्स नहीं है। वर्टिब्रल कॉलम कार्टिलेजिनस होता है। अब हम बात करें अगर बोनी फिशेस की, ऑस्टिक्थीज की, क्यों कहते हैं बोनी फिशेस? क्यों अगर कोई क्वेश्चन मैं देता हूं कि during course of evolution bones appeared first in cyclostomates, chondrichthyes, osteichthyes, तो आपका आंसर क्या होगा? ऑस्टिक्थीज। बोन्स यहां पर पहली बार अपीयर हुई, इसका मतलब ऑस्टिक्थीज ग्रुप से पहले बोन्स क्या थी? एब्सेंट। तो इन ये दो ग्रुप निकल के आते हैं जहां वर्टिब्रल कॉलम होगा और कार्टिलेजिनस वर्टिब्रल कॉलम होगा। जब तक वर्टिब्रल कॉलम कार्टिलेजिनस होगा तब तक नोटोकॉर्ड भी परसिस्ट करेगी, क्योंकि वो वर्टिब्रल कॉलम एनिमल को प्रॉपर सपोर्ट प्रोवाइड नहीं कर सकता। इसका मतलब इन दोनों ग्रुप में नोटोकॉर्ड भी परसिस्ट करेगा और साथ में कार्टिलेजिनस वर्टिब्रल कॉलम भी होगा। तो आपका आंसर होगा ये 2 ग्रुप्स।